नमस्कार दोस्तों, Study with the YouTube चनल पर आप सबी का स्वागत हैं दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे DSSV Nursing Officer की बरती के बारे में DSSV Nursing Officer की बरती जो 2018 में आई थी उसका क्या result रहा था, क्या cut-off गई थी और document verification के लिए कितनी cut-off गई थी 2018 में vacancy थी और इसका जो exam था, 2000 गुनिक्स में conduct करवाया गया था result भी 2000 गुनिक्स में ही इसका आया था तो दोस्तों, इसमें और बात यह कि कितने application form उस time पाई थे कितनी candidates exam में appear हुए थे और अब कितने application form आ गए यह बात विए में आपको बताऊंगा तो वीडियो end तक जरूर देखना, चैनल पर नए हो, subscribe जरूर कर लेना तो दोस्तों, सबसे पहले अपन final cut-up देख लेते हैं, final cut-up कितनी रहेगी last time जब 2018 में यह vacancy आई थी, तब इस vacancy में 1000 24 पद आये थे ठीक है, OBC के 516, UR के 516, OBC के 277, ST के 154, ST के 77 पद आये थे, उस टाइम पर AWS नहीं बनाता, AWS नहीं था इसका जो exam हुआ था last time, 27, 28, 29, 30 अगस 2019 को और 7, 7, 30 September 2019 को हुआ था ठीक है, तो इसके बाद अगर हम आगे देखें, इसका जो result आया था, final result कब तक आया था, उसके बारे में आपको बताता हूँ, result कापी लेट आया था, यह date देख सकते हो, final result की, कि 13 June, 13 June 2020 को इसका result आया था, final, किसका, 2018 में vacancy आया थी, और final result आया था, 2020 में, मतलब कापी लंबा time यहाँ पर लग चुका था, अब इसके बाद अगर हम देखें, इसका final result, तो final result में जो cut-off रही थी, category wise में आपको बता देता हूँ, category wise यह cut-off रही थी, final result में, OBC के लिए, UR के लिए 123, OBC के लिए 98, याने कि out of 200, 200 में से यह cut-off रही थी, और SC के लिए यहाँ पर 108, ST के लिए 102, और EX Service Men के लिए 70 रही थी, यहाँ पर OBC की सबसे कम देखने को मिल रहे होगी, क्यों, क्योंकि OBC के लिए सिरफ और सिरफ दिल्ली के candidate एपलाई कर सकते हैं जो दिल्ली के रहने वाले हैं, वोई candidates के लिए apply कर सकते हैं, आदर स्टेट के candidate यहाँ पर इस category में consider नहीं करे जाते हैं, इस वज़े सबसे कम कटोप यहाँ पर OBC की रहती हैं, तो दोस्तों, वीडियो सब्सेर करना, अब हम बात करते हैं कि इसमें किते candidate अपियर हुए थे तो उनकी संक्य यहाँ पर आप देख सकते हो, टोटल जो candidate अपियर हुए थे, 49,775, नॉर्मलाइज मार्क जो प्राप्त करेते हैं, 49,775 candidate लास्ट टाइम इसमें अपियर हुए थे, इस बार चिनमजार 505 एप्लिकेशन फोरम आये हैं, तो इसमें अगर आ इसको माइनस करत हैं, तो देखो किता आता है, तो 56,000 जदा फोरम आये इस बार, इस बार पिछली बार की तुलनाए में 56,750 एप्लिकेशन फोरम जदा रिसी हुए हैं, और इस बार आप समझ सकते हो, इस बार वेकेंसी कितनी है, वेकेंसी है, पंदरा सो साथ, अब लास्ट में कटोप कितनी हैं, और इस बार आप समझ सकते हो, तो यह कटोप लास्ट यर रही थी, दो सो में से, किसके लिए डॉकुमेंट वेरिपिकेशन के लिए आने के, इन सभी केंडर्स को डॉकुमेंट वेरिपिकेशन एड़ोईजर की प्रोसेस जो डियस बीकी वेबसाइड पर करवाई जात आपको वैसे पता होगा, इसका सेलेबस में, दो सेक्सन होते हैं, सेक्सन ए और सेक्सन ए में पांच पार्ट होते हैं, बीस-बीस क्यूसन के पांच पार्ट होते हैं, जिसमें आपके जीके होगी, मेत होगी, रीजनिंग होगी, इंगलीस होगी, हिंदी होगी, पांच पार अगर नहीं देखा हो तो आपको मैं लिंक सेर कर दूँगा आप देख लेना कि कौन से टोपिक से कितने नंबर के क्यूसंस आते हैं तो उसके बारे भी आपको जानकारी जल्द ही मिल जाएगी अब यहां पर आप देखो यू आर्ट नंबर का गेप आपको देखने को मिला है ठीक है आर्ट नंबर का गेप यहां पर देखने को मिला है और इसके अलावा अगर हम बात करें OBC केटेगरी की तो OBC केटेगरी की भी आप देखो 98 SC की 108 और ST की 102 तो इनमें जो लगबग गेप देखने को मिल रहा है कितना पंड़ा है यहां पर OBC में बात करूँ तो OBC में 98 यानि कि यहां पर 13 नंबर का गेप आपको सिदा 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 देखने को मिल रहा है इसके अलावा SC केटेगरी में इसको 101 मान कर आप चलो 101 से 108 हो गई थी लगबग यहां भी 7 से 8 नंबर का गेप आपको मिला है ST केटेगरी में सबसे ज़्यादा तो नहीं बोलूगा इससे भी 94 से 102 यानि कि लगबग 8 नंबर का यहां पर आपको उछाल देखने को मिला है तो दोस्तों जो कटोप रही थी कटोप एड़ोईजर के लिए और फाइनल कटोप में 8 नंबर का 8 से 10 नंबर का गेप हर बार आता और इस बार भी यही रहेगा 8 से 10 नंबर का गेप यहां पर रहने वाला है तो यहां कितने केंड़ेट्स इन्होंने पास करे हैं तो हूँ आर दर नॉर्मलाज़न मार्क उप्टेन बाइडर 49 साथ सो पचास केंड़ेट्स हूँ है उदर डूली अपेड इन दर रिटन एक्जाम है ने कि यहां सभी रिटन एक्जाम में अपियर हुए थे और यहां 27, 28, 29 अगस्त को और 30 अगस्त को साथ यह 30 सेप्टेंबर को भी एक एक्जाम कंड़ेट्स करवाया गया था नर्सिंग ओपिसर का तो इसमें इतने केंड़ेट्स अपियर हुए थे इसके अलावा इसमें कितने गुना पास करें इसके बारे में अगर दे रखा हो तो भी बता देता हूँ तो यहाँ पर जो इडोजर कि लास्ट टाइम इन्हों ने जो बात दी थी 2018 वेकेंसिर यही थी और इडोजर के प्रोससर्त कब जारी हुए था जैने की PRES आया था जनवरी में रिजल्ट आया था यानि कि September में लास्ट एक्जाम कंडक्ट कर वा लिया गया था नर्सिंग ओपिस रखा और नो जनवरी को रिजल्ट जारी करा गया था 2020 को यानि कि लगबग लगबग नवे महिने में यानि कि चार महिने बाद रिजल्ट इनों तीन से चार महिने में रिजल्ट जारी करा और फिर उसी महिने में जनवरी के महिने में इड़ोईजर की प्रोसेस भी स्टार्ट कर दे जाने की लगबग पांच महिने फाइनल रिजल्ट आने में डियसस्पी ने लगा दिया था तो इस अकोडिंग अगर आप देखोगे तो काफी स्लो प्रोसेस में डियसस्पी यहां पर काम करता है और दोस्तों जो भी कोई अपडेट है कि डियसस्पी से रिगार्डिंग किसी अएन लेकिन को डिली का अपलोड नहीं कर पाए था उनको भी डिस्कौलिफाइ कर दिया गया था और यहां पर देखो कटोप केंडिए जनों सम्पीटे डिस्टेशन सर्टिविकेट विद एनी नर्सिंग काउंसल प्रियोर और टू कटोप डेट यानि कि जो डेट थी उस डेट के पहले अगर नर्सिंग सर्टिविकेट अगर आप अपलोड नहीं करते हो तो उससे भी आपको डिस्क्वालिफाई करा जाता है तो वो स सारे रिजन्स होते हैं जिन से डिस्क्वालिफाई हो गरा करते हैं दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना मिलते अगले वीडियो में दन्यवा दोस्तों टेक कियर